अच्छे ही होने चाहिए और सबसे पहले बताएं आज क्या है आज है जन्मास्टमी तो आप सभी को जन्मास्टमी बहुत-बहुत मुबारख हो यह हार्दी शुकामना है जन्मास्टमी की धेरोर शुकामना है आज तारीक क्या है आज है 30 अगस्ट तो हमने सुचा एक छोटा से वीडियो आपको यहां के दो तीन जो बड़े बड़े मंदिर हैं जैसे दिखा देंगे आपको नाम के बताना आप वीडियो पूरी देखें तो कुछ मंदिर हम कवर करेंगे काफी वीड़ा है काफी एचा म हो ले वीडियो एक बात यह मास्क मास्क लगा लो कोई नहीं लगाए हैं मास्क लगाए हुआ हैं फेस्केम के लिए अटाया था झा कर दोगा है आपको दिखाया बाबा विश्वनात मंदिर जो कि इस सिधार टाउन हाल में तो आप कहां चलेंगे चलने से पहले आप हमें यह बताइए कि जन्माश्टमी क्यों मनाई जाती है यह बड़ा इंपोर्टेंट सवाल है इंपोर्टेंट और बेहदी सरल्विए आप सभी को पता होगा पता हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताईए कि जन्माश्टमी क्यों मना जाती है और अश्टमी जो बड़ा यह क्यों करा जाता है यह मैं बताता हूं यह भगवान विश्णू के आठवे अपतार कृष्ण जी और इन्होंने भाद्रपद मास्क क्रिष्ण पक्ष की अश्टमी को मना आए जाती है तो चलिए बाकी आगे चलते हो दिखाते हो और चीदे स्टेट मंदिर और इससे पहले हम आपको दिखाया था कौन था बाबा विश्ण मंदिर अब हो गया फैस्टी स्टेट मंदिर और इसके बाद हम चलते हैं सीधे अरूमत धाम सबसे में स्पोर्ट पर क्रिशन जी तो अब हमने आपको मिलवाय था दो-दो चोटे-चोटे नन्यमोले क्रिशन जी से तो बच्चे आपको कैसे लगे कभी पयारे थे आप कमेड़े में बताएं बाकी हम चलते अपने अगले टूरिस्ट स्पॉट पहने रगे थे गुल जो यह जाने से पहले अब हम लोग आ चुके हैं चौक और चौक में कहां पर राम जान की मंदिर काफी अच्छा डेकॉरेटेड थो भी दिखाते हो चले हैं हनुमन धाम जाने से पहले अंदर हो रही है आरती चलिए चलते हैं आपको दर्शन कराते हैं आरती के और फिर चलते हैं हनुमन धाम ठीक है मिलते हैं एक सोड़ी जर में हमने आपको दिखा दी हैं दो मंदिर और अब हम आयते अपने तीसरी डेस्टिनेशन पर कौन जी तो हम आयते हैं हनुमत धाम पर फिलाल लेकिन बड़े दुख के साथ सोचिती है करना पड़ता है कि हनुमत धाम की गेट चुके बंद क्योंकि भीड़ हो गए थी बहुत और टाइमिंग भी काफी जाधा हो गई थी तो हम लोग तो इसी उमीद से आए था कि सब दिखाएंगे लेकिन फिलहाल जो कबर कर दो कर लिया है वीडियो को यहीं रोकते हैं अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करि रहे हैं लखनाव में लोगों ने दिखाया था प्लासियू महल अगर आप में से किसी ने ना देखा हो तो इधर देख रहा होगा क्लिक करिए और देखिए जाए और लाष्ट बाइबाय हमारे भाई वाई जैने बाइब लुत